अपने दर्शकों को इस वक्त कर्नाटक से, जहां पे दो की गिरफ्तारी हो चुकी है। गिरफ्तारी को लेकर ही अभी तक अंतिम संस्कार भी नहीं किया जा रहा था, लेकिन आज ही अंतिम संस्कार की पूरी प्रक्रिया निभाई गई। और अब इस वक्त की जो सबसे बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है, जहां इस वक्त मैं हूं यानी परिवार के पास, वहां से महज 1 किलोमीटर की दूरी पर पुलिस थाना है और वहीं पर दोनों आरोपियों को गिरफ्तार करके रखा गया है। वहां हमारे सहयोगी जावेद की भी मौजूदगी है, लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी जानकारी यही है, गिरफ्तारी हो चुकी है और इस गिरफ्तारी के बाद ये पता चलेगा कि आखिर इसमें किसकी किसकी भूमिका रही है, कौन कौन इसमें शामिल रहा है, क्यों उदयपुर की घटना से, क्यों अमरावती की घटना से इस घटना की तुलना की जा रही है, क्यों हिंदूवादी संगठन जो है वो बहुत ज्यादा गुस्से में है, वो सड़कों पर उतर चुके हैं, परिवार क्यों अलग तरीके से आरोप लगा रहा है। ये तमाम बातें संजीदगी से सुनी जा रही है, गंभीरता से सुनी जा रही है। जब यहाँ पे एडीजीपी पहुंचे हुए थे तो उन्होंने बाकायदा तकरीबन आधे घंटे का वक्त परिवार को दिया और इसी जगह पे वो बैठे। मैं एक तस्वीर दिखाना चाहूंगी। इस वक्त जो तस्वीर आप देख रहे हैं प्रवीण की वही तस्वीर है और यहाँ पे लोग पहुंच रहे हैं, उनको नमन कर रहे हैं, पुष्प चढ़ा रहे हैं। और अगर कोई सियासत से जुड़ा हुआ व्यक्ति है, प्रशासनिक टीम से जुड़ा हुआ व्यक्ति है, तो इस परिवार को वो ढाढ़स बता रहा है कि हम हर हाल में आपको इंसाफ दिलवाएंगे। ये भले ही बेंगलुरु से बहुत दूर हो ये जगह, लेकिन यहाँ पे सीएम को पहुंचना पड़ रहा है। सीएम जब तक नहीं आएंगे परिवार वालों का गुस्सा शांत नहीं होने वाला है किसी भी सूरत में। उनके पहुंचने की खबर मिल रही है। पूर्व सीएम सिद्धारमैया के बेटे यहाँ पे आके जा चुके हैं। इसके अलावा मैं प्रशासनिक टीम की बात कर चुकी हूँ, दो की गिरफ्तारी हो चुकी है। आज की सबसे बड़ी खबर यही रही है कि दो की गिरफ्तारी हो चुकी है। और मैं सीधे जावेद का रुख करती हूँ। जावेद इस वक्त वहीं पे मौजूद है जहां पे दो गिरफ्तारियां हुई है और दोनों की मौजूदगी है। जावेद, इस वक्त ताजा अपडेट।
देखिए, Ballari पुलिस स्टेशन में मेरी मौजूदगी है रीमा। मैं आपको पुलिस स्टेशन की तस्वीरें दिखाना चाहूँ तो यहाँ बहुत देर से जो दोनों एक्यूज्ड हैं, मैं नाम अगर उनका बताऊं तो शफीक और दूसरे आरोपी का नाम है जाकिर, यहीं पर उनको रखा गया है। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ मेडिकल टीम भी पहुंची थी। सिक्योरिटी कारण से यहाँ उनका मेडिकल अंदर ही कराया जाएगा, जिसके बाद उन्हें कोर्ट में पेश किया जाएगा और हो सकता है कि रिमांड मांगी जाए और उसके बाद तफसील से पूछताछ इन दोनों आरोपियों से होगी, क्योंकि ये दोनों आरोपी हैं जो इस पूरे मामले में गिरफ्तार किए गए हैं और भी कई लोगों को हिरासत में इस पूरे मामले में लिया गया है। तमाम जो आला अधिकारी हैं वो सुबह से इस थाने में आना जाना लगातार लगा हुआ है। देखिए, गंभीरता इस पूरे मामले की आप समझ सकते हैं। खुद मुख्यमंत्री जो बोम्मई हैं उनके पहुंचने की संभावना है जो Praveen Nettaru हैं उनके आवास पर। फिलहाल जो दोनों आरोपी हैं वो यहाँ पर मौजूद है। किसी भी वक्त उनको यहाँ से लेकर जाया जाएगा, कोर्ट में उनको पेश किया जाएगा और पुलिस जो है उनकी रिमांड मांगेगी जिससे आगे की पूछताछ की जा सके और इस पूरे हत्याकांड के राज का पर्दाफाश हो सके। आखिर कितने लोग इसमें शामिल थे, आखिर हत्या का मकसद क्या था, ये सारे ऐसे पहलू हैं जिसकी जांच होना अभी बाकी है। फिलहाल दो आरोपियों को गिरफ्तार इसमें किया गया है और पुलिस हर कड़ी जोड़ने की कोशिश कर रही है और जो SDPI का लिंक है वो भी निकलकर सामने आ रहा है।
ठीक है,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल जावेद, मैं आपके पास आती हूँ, लेकिन इस वक्त मैं दर्शकों को ताजा अपडेट ये कर दूं कि सीसीटीवी फुटेज पुलिस के हाथों में है और उसी सीसीटीवी फुटेज के आधार पर उसको देखकर, उसको खंगालकर दो गिरफ्तारियां हो चुकी है। आने वाले वक्त में और गिरफ्तारियां भी संभव है, क्योंकि सिर्फ ये नाराजगी कर्नाटका के बिल्लूर गांव में नहीं है जहां प्रवीण का ताल्लुक है, बल्कि इनके लिए लोग देश के अलग अलग हिस्सों में आंदोलन कर रहे हैं, इनके लिए सड़कों पर उतर चुके हैं कि ये घटना भी बर्बर तरीके से हत्या की गई है, जो यहाँ से कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर, जब मैं आपको पहले भी अपडेट कर चुकी थी, जब वहां पहुंची मैं, एकदम ऐसा एरिया जहां पे आप सोच भी नहीं सकते कि यहां किसी की हत्या हो सकती है, लेकिन उस जगह पे धारदार हथियार से उन पर वार किया जाता है, बेरहमी से उनकी हत्या की जाती है। सीसीटीवी फुटेज जो है वो राज खोल चुका है कि वो चेहरे कौन कौन से हैं और सीसीटीवी फुटेज के निशानदेही पर ही पुलिस को आज ये सहूलियत मिली कि उसने दो लोगों की गिरफ्तारी कर ली है और भी टीमें अलर्ट है, कहां कहां भागने की शंका हो सकती है उसके एंगल से भी पुलिस टीम जांच प्रक्रिया को आगे बढ़ा रही है। हम भी बहुत हद तक बातें पुलिस की आपको नहीं बता सकते क्योंकि पुलिस की जांच प्रक्रिया उसी तरीके से आगे बढ़ रही है।
जिन्होंने बढ़ाया भारत का मान, उनके लिए सबसे बड़ा।